Hello friends, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ kaaj aur batan patti अटैच करना इस ब्लाउज में बताऊंगी। तो आप देख सकते हैं इस ब्लाउज को मैंने स्टिच करके पहले से रखा है और ये ब्लाउज जो है हमारा अस्तर वाला ब्लाउज है। तो चलिए फ्रेंड्स, kaaj aur batan patti लगाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं दावे के साथ कहती हूँ, इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी को कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी kaaj aur batan patti लगाने के लिए। तो सबसे पहले इस तरह से एक फैब्रिक लेना है और इस फैब्रिक को जो है हमें डबल फोल्ड करके बीचों बीच में कट कर लेना है और इस फैब्रिक की चौड़ाई दो जो है आप देख सकते हैं तीन इंच है। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से तीन इंच की चौड़ाई की पट्टी हमें कट कर लेनी है, दो पट्टी, एक kaj patti के लिए और एक batan patti के लिए। और एक पट्टी जो है अस्तर वाला फैब्रिक जो है इस तरह से मुझे डबल फोल्ड करना है और एक पट्टी को इस तरह से सिंगल ही रहने देना है, क्योंकि फ्रेंड्स ये अस्तर वाला ब्लाउज है तो हमें जो है मेन फैब्रिक एक अस्तर में लगाना है। तो इस तरह से अस्तर वाले फैब्रिक को मेन फैब्रिक पे रख के चारों तरफ से स्टिच कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये भी बता दूं मैं कि अस्तर वाले फैब्रिक को मैंने मेन फैब्रिक पे रख के क्यों स्टिच किया है, वो इसलिए फ्रेंड्स, जैसे कि हमारा ब्लाउज जो है अस्तर वाला ब्लाउज है, तो अस्तर वाले ब्लाउज का जो फैब्रिक मेन फैब्रिक है हमारा, उसी मेन फैब्रिक पे इस पट्टी को रख के मैंने स्टिच किया है, ताकि हमारा जब ये पट्टी हम ब्लाउज में अटैच करें तो कुछ डिफरेंट ना दिखाई दे, सेम उसी के कलर का एकदम फिनिशिंग के साथ हमारी ये batan patti तैयार हो। तो फ्रेंड्स, ये जो है अस्तर वाला फैब्रिक पे मैं मेन फैब्रिक अटैच कर रही हूँ, ये पट्टी जो है हमारी बटन वाली पट्टी बनेगी। तो ये बटन वाली पट्टी के लिए इस तरह से मैंने मेन फैब्रिक पे अटैच किया है अस्तर वाले फैब्रिक को, इस तरह से आप देख सकते हैं। और इसे जो है ऐसे ही रहने देना है, सिर्फ एक में ही मेन फैब्रिक अटैच करना है और एक में नहीं करना है। एक पट्टी जो है हमारी सिर्फ डबल फोल्ड होके ही लगेगी। ठीक है फ्रेंड्स, सिंपल इतना ही करना है, हमारी दोनों kaaj aur batan patti तैयार हो गई है। अब इसके बाद हमें जो है ब्लाउज का फ्रंट वाला दोनों पार्ट लेना है। आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने ब्लाउज को रखा है। और सबसे पहले क्या करना है फ्रेंड्स, इस ब्लाउज का शोल्डर वाला तरफ जो है अपनी तरफ रखना है और सामने वाला जो है बेल्ट वाला पार्ट जो है मैंने सामने की तरफ रखा है। सिंपल सबसे पहले ब्लाउज को इस तरीके से अपने सामने रख लेना है। इसके बाद जो है हमें ये डिसाइड सबसे पहले करना है कि इस ब्लाउज में हम बटन लगाएंगे या हुक लगाएंगे, क्योंकि फ्रेंड्स हुक लगाएंगे तो अलग तरीके से वो अटैच होगा और अगर बटन लगाएंगे ब्लाउज में तो वो अलग तरीके से kaaj aur batan patti अटैच होगी। तो जैसे कि अगर आपको इस ब्लाउज में बटन लगाना है तो ये पट्टी जो है अस्तर वाली पट्टी इस तरफ अटैच होगी, और वहीं अगर दूसरी तरफ बात करें इस ब्लाउज में अगर आपको हुक लगाना है तो जैसे कि ये पट्टी आप देख रहे हैं, ये अस्तर वाली डबल पट्टी फोल्ड हमने किया था, ये वाली पट्टी इस तरफ अटैच होगी। ठीक है फ्रेंड्स, सिंपल इस तरीके से जो है इसका जगह बदल जाएगा पट्टी लगाने का। तो अब आप देख सकते हैं इस ब्लाउज में मैं जो है बटन, बटन लगाऊंगी तो उसी के अकॉर्डिंग इस पट्टी को मैंने रखा है। जैसे कि सबसे पहले इस ब्लाउज का शोल्डर मैंने अपनी तरफ रखा है, सामने की तरफ बेल्ट रखा है, और ये जो है बाएं तरफ वाला जो है जैसे कि उल्टे हैंड की तरफ जो है इस तरफ हमें जो है इस पट्टी को अटैच करना है। ये वाली पट्टी जो है सिंपल अस्तर वाली पट्टी है, इसे डबल फोल्ड करके इस तरह से रखना है। और ध्यान में रहे इस पट्टी का नीचे की तरफ हाफ इंच जो है फैब्रिक हमें ज़्यादा रखना है और नीचे की तरफ फ्रेंड्स हाफ इंच फैब्रिक ज़्यादा रहना चाहिए इस पट्टी का। और उसके बाद जो है दो पैर का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई करनी है। तो फ्रेंड्स ध्यान से आप देखें दो पैर का मार्जिन छोड़ा है। जैसे कि अगर आप इंची टेप से नापे तो दो, दो लाइन जो आती है हमारी दो पॉइंट आता है, उतनी दूरी पे जो है हमें इस पट्टी को रख के ब्लाउज के ऊपर रखा है मैंने इस पट्टी को और उतनी दूरी पे मैंने इसे स्टिच कर दिया है। अब इसके बाद इस पट्टी को इस तरह से खोलना है और नीचे जो मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया था उस फैब्रिक को ब्लाउज के पीछे की तरफ फोल्ड करके एक हमें दाब सिलाई लगा देनी है। इस तरह से आप देख सकते हैं दाब सिलाई मैंने लगा दी है। अब इस ब्लाउज को जो है मैं उल्टा करूंगी और उल्टा करने के बाद इस पट्टी को उल्टे तरफ फोल्ड करके जो है हमें स्टिच कर देना है, कॉर्नर पे स्टिच करना है इस तरह से। फ्रेंड्स ये पट्टी जो है हमारी काज वाली पट्टी बन जाएगी। इस तरह से देख सकते हैं आप, ये पट्टी जो है ब्लाउज के हमारे उल्टी तरफ पीछे की तरफ जो है फोल्ड होके स्टिच होती है। और इस तरह से आप देख सकते हैं हमारी kaj patti जो है लग के तैयार हो चुकी है काफ़ी फिनिशिंग के साथ। इस तरह से आप देख सकते हैं ऊपर भी काफ़ी फिनिशिंग आई है और उसके पीछे की तरफ भी काफ़ी फिनिशिंग आई है ब्लाउज के। अब इसके बाद हम दूसरे वाली तरफ batan patti लगाएंगे। इस तरह से फैब्रिक को मैंने लिया है दूसरी तरफ। अब इसमें जो है हम batan patti अटैच करेंगे। तो batan patti अटैच करने के लिए सबसे पहले फ्रेंड्स क्या करेंगे, इस पट्टी को हम लेंगे और ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, ध्यान से समझे, जैसे कि इस पट्टी को हमें नीचे ही रहने देना है और मेन जो है सीधा वाला पार्ट इस पट्टी का ऊपर रखना है। जैसे कि फ्रेंड्स इस पट्टी पे मैंने मेन फैब्रिक अटैच किया था, वो मेन फैब्रिक का सीधा वाला पार्ट जो है ऊपर रखना है पट्टी का, और इस पट्टी के ऊपर हमने ब्लाउज को रखा है। ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, अब जो है दो पैर का मार्जिन छोड़ते हुए स्टिच करना है। जैसे कि फ्रेंड्स मैं आपको एक बार फिर से बता दूं, मैं जब काज वाली पट्टी लगा रही थी, इसके पहले वाली जो पट्टी हमने लगाई थी उस पट्टी को हमने ब्लाउज के ऊपर रख के स्टिच किया था पहले, और ऊपर रख के स्टिच करने के बाद ब्लाउज के पीछे तरफ फोल्ड कर दिया था। और ये पट्टी जो है बटन वाली पट्टी है, इस पट्टी को हमें ब्लाउज के नीचे रख के पहले स्टिच करना होता है और उसके बाद इस पट्टी को फोल्ड करके ब्लाउज के ऊपर फोल्ड करना होता है। आप ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं आपको समझा रही हूँ काफ़ी डिटेल में। अब जो इस पट्टी को इस तरह से सीधा कर लेंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं अभी हमारा जो है उल्टा वाला पार्ट पट्टी का इस तरह से ऊपर आ चुका है, अस्तर जो है हमारा ऊपर की तरफ दिखाई दे रहा है। अब इस तरह से नीचे की तरफ जितना भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने लिया था इसे इस तरह से फोल्ड कर देंगे ब्लाउज के एकदम साइज में।
और इस तरह से फोल्ड करने के बाद इस तरफ हाफ इंच की फैब्रिक हमें इस तरह से फोल्ड कर देनी है। इस तरह से, इस तरह से नाखून से प्रेस करके जो है इस पट्टी को हमें सीधा कर देना है। फिर से देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हाफ इंच नीचे की तरफ और हाफ इंच जो है साइड की तरफ इस तरह से फोल्ड कर देना है। अब फोल्ड करने के बाद जो है इस पट्टी को आराम से उठा के जो है बिल्कुल जहाँ पे हमने सिलाई अभी की थी उसी सिलाई पे इस पट्टी को हमें रख देना है। ठीक है फ्रेंड्स, और बिल्कुल कॉर्नर पे जहाँ पे मैं निशान लगाई हूँ इसी कॉर्नर पे हमें स्टिच करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से सेट करके मैं इसे स्टिच कर लेती हूँ अपनी सिलाई मशीन से। बिल्कुल कॉर्नर पे हमें सिलाई लगानी है इस पट्टी के, जिस तरह से मैं लगा रही हूँ फ्रेंड्स सेम उसी तरीके से अच्छी तरीके से सेट करते हुए बिल्कुल कॉर्नर पे हमें सिलाई लगा देनी है इस तरह से। और फ्रेंड्स ये बटन वाली पट्टी है तो इसमें जो है हमें हमेशा दो स्टिच करना होता है, दो सिलाई लगानी होती है। और ये दूसरी सिलाई जो है फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए जैसे कि बीचों बीच पट्टी पे एक सिलाई हमें और लगानी होती है। और जितना भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे मैंने कट कर दिया है। अब आप देख सकते हैं ब्लाउज का ये उल्टा तरफ वाला पार्ट है, काफ़ी फिनिशिंग है उल्टी तरफ भी और सीधी तरफ भी। अब आपको मैं इसे सीधा करके दिखा देती हूँ इस ब्लाउज को। ये हमारी batan patti लग चुकी है और ये हमारी काज वाली पट्टी है। तो एक दूसरे के ऊपर इस तरह से हमें काज और batan patti को रख के सेट करते हुए देखना है कि हमारा जो है दोनों पार्ट छोटा बड़ा तो नहीं हुआ है। एकदम परफेक्ट सही तरीके से हमारी दोनों पट्टी लग के तैयार हो चुकी है। आप पीछे की तरफ भी देख सकते हैं काफ़ी फिनिशिंग है दोनों तरफ। ये काज वाली पट्टी है हमारी और सामने वाला पट्टी जो है बटन वाली पट्टी है। तो फ्रेंड्स काफ़ी फिनिशिंग के साथ उल्टी तरफ भी हमारा काफ़ी फिनिशिंग है ब्लाउज में और सामने की तरफ तो आप देख ही सकते हैं काफ़ी फिनिशिंग के साथ हमारी काज और batan patti अटैच हो चुकी है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आप सभी को जो है काज और batan patti लगाने का मेरा ये तरीका आप सबको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आई हो फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और जो भी भाई बहन भाई मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.